आजकल दिवारों को खुबसुरत बनाने के लिए आपके सामने बहुत सारे options होते है जैसे कि paint एक option आ जाता है, साथ में wallpaper का option होता है आप चाहे तो PVC पैनल अपने दिवारों के उपर लगा सकते हो अगर आपका budget अच्छा खासा है तो आप UV, marble sheet के तरब जा सकते हो इस तरह के बहुत सारे option जो है, वो market में available है पर आजकल एक ऐसा भी option है, जो कि आपको एक natural stone का look देता है बीना natural stone को लगाए जैसा कि हम जानते है, जब हम natural stone का इस्तमाल अपने दिवारों के उपर करते है तो दिवारों का look एकदम खुबसूरत और शांदर दिखाई देता है पर यह जो natural stone होते है, इन्हें अपने घर के अंदर लगवाने में कुछ limitations होते है सबसे पहली चीज तो यह आजाती है कि इनका वजन बहुती जादा होता है जिसके वज़े से हम इने घरों के अंदर नहीं लगाते है, साथ में इसकी thickness भी अच्छी कासी होती है अब यह सभी चीज़े सही है, पर अगर आप चारते हो अपने दिवारों के उपर natural stone का look और वो भी बिना अपने दिवारों के उपर वजन बढ़ाए तो आपके सामने एक option आजाता है, जोकि है pure stone wall panel अगर आप इन panel को अपने दिवारों के उपर लगा देते हो, तो definitely जो लोग आपके घर के अंदर आएंगे वो आपसे जरूर ये सवाल कुछेंगे कि आपने आपने दिवारों के उपर क्या लगाया है इतने जबरदस्त ये wall panel दिखाई देते हैं, ये pure stone wall panel उन लोगों के लिए best option आजाता है, जोकि एक अलग चीछ चाते है अपने दिवारों के उपर लगाने के लिए देखे दोस्तों इस wall panel के बारे में आपके दिमाग में बहुत सारे सवाल आ रहे होंगे उन सभी सवालों के जवाब हम इस video में देखेंगे इस wall panel के specification के साथ installation और सबसे आखिर में हम ये देखेंगे कि इन wall panel को लगाने के लिए आखिर आपको कितना खर्चा सकता है तो सबसे पहला सवाल ये आजाता है कि आखिर ये wall panel किस चीज से बनाए जाते है जैसे कि नाम से ही पता चलता है ये जो pew wall panel है इने बनाने के लिए polyurethine foam का इस्तमाल किया जाता है जो कि बहुती lightweight material होता है अगर हम बात करें इनके sizes की तो ये आपको different size में मिल जाते है पर खास करके 2 feet by 4 feet के panel का इस्तमाल किया जाता है और इनकी जो thickness है वो भी अलग-अलग होती है यानि कि आप 35 mm से लेके 50 mm, 100 mm तक आपको ये panel जो है वो मिल जाता है और इन panel के उपर जो texture है वो भी different आपको मिलता है different color के साथ अब यहाँ पर next point आ जाता है जो कि है installation तो ये जो pure stone wall panel होते है इनका जो installation है वो बहदी आसान होता है फिविकॉल wall fix की मदद से आप इने directly wall के उपर fix कर सकते हो या फिर आप silicone का भी इस्तमाल करते हुए इने wall के उपर fix कर सकते हो अब यहाँ पर कुछ panel के लिए screw का भी इस्तमाल किया जाता है हाला कि यह जो screw है वो उपर से दिखाई नहीं देते है जैसा कि आप इस अगले diagram में देख रहे हो यह जो screw होते है यह उपरी panel के नीचे hide हो जाते है तो इसी वज़े से यह बाहर से दिखाई नहीं देते है इसी वज़े से आप इन पैनल का इस्तमाल बहुत सारी जग़पर कर सकते हो जैसे कि डेकोरेशन के लिए आप अपना जो बेड है उसके पीछे की जो वाल है वहाँ पर आप इन पैनल का इस्तमाल कर सकते हो अगर आप कही पर TV unit बना रहे हो तो वहाँ पर भी in panel का इस्तमाल कर सकते हो और अगर आप किसी specific एक wall को अलग दिखाना चाहते हो तो वहाँ पर भी pew stone wall panel का आप आरम के साथ इस्तमाल कर सकते हो और ये product इतना durable होता है कि आप इसे indoor और outdoor दोनों जग़ा पर आरम के साथ इस्तमाल कर सकते हो तो अब हम इस product के कुछ advantage के बारे में जानते है उसके बाद हम ये जानेंगे कि आखिर इसे लगाने के लिए आपको कितना खर्चा सकता है तो सबसे पहला फाइदा in pew stone wall panel का ये आता है कि इनका वजन बहुती कम होता है यानि कि ये बहुती lightweight होते है अगर हम घर के अंदर natural stone का इस्तमाल करते हुए कोई दिवार बनाते है तो वहाँ पर दिवार का वजन बहुत जादा हो जाएगा तो ऐसी जगह पर काम में आते है ये pew stone wall panel जिनका वजन बहुती कम होता है ये जो wall panel है इनका अगला advantage ये होता है कि ये waterproof होते है यानि कि पानी का इसके उपर कोई भी आसर नहीं होता है हाला कि इनके उपर पानी का कोई आसर नहीं होता है पर जिस चीज से आपने इने wall के उपर चिपकाया है हाला कि ये जो panel है ये waterproof होते है पर इने आप जिस चीज से wall के उपर चिपकाते हो उनके उपर अगर पानी का असर होता है ऐसे समय में आपके पैनल जो है वो दीवार को छोड़ सकते है इन Pew Stone Wall Panel का अगला Advantage यह होता है कि यह टर्माइ ट्रूफ होते है यानि कि दीमक वगेरा ऐसी समस्या यहाँ पर निर्मान नहीं होती है अब यह जो पैनल होते है यह डैम प्रूफ होते है अगर आपके दीवार के उपर कोई सीलन है तो उनका इन पैनल के उपर कोई असर नहीं होगा पर मेरा recommendation आपको यह रहेगा कि पहले आपको दीवार की सीलन का treatment करना चाहिए किसी भी पैनल को लगने से पहले उसके बाद जाकर आपको इन पैनल को लगवाना चाहिए बहुत सारी जगह पर यह कहा जाता ही कि यह सीलन की समस्या का इलज है देखिए दोस्तों बाहर से आपका पैनल सही दिखाई देगा पर अंदर से आपकी दीवार पूरी तरह से खराब हो सकती है तो इसलिए पहले सीलन का ट्रिटमेंट कीजे उसके बाद जाकर इन पैनल को लगाईए इन पैनल का अगला अडवेंटेज यह है कि यह easy to install है यानि कि बहुती कम समय के अंदर आप इने आराम के साथ fix कर सकते हो अब आते हैं इस वीडियो के सबसे important point के तरफ कि आखिर इन पैनल को लगाने के लिए आपको कितना खर्चा सकता है यह जो pure stone wall panel होते है इनका जो cost है वो depend करता है कि आप कितने thickness का panel लेने वाले हो उसका size कितना होने वाला है color कौन से इस्तमाल करने वाले हो texture की सिसाफ से है इन चीजों के उपर depend होता है कि आपको wall panel लगाते समय कितना खर्चा सकता है पर अगर हम एक approximate cost मानके चले तो cost लगबग 300 रुपे पर square feet से लेके 500 रुपे पर square feet तक आपको इन पैनल को लगाने के लिए खर्चा सकता है example के लिए मानके चलते है अगर आपकी कोई 10 feet by 10 feet की wall है तो उसके उपर अगर आपको इस तरह के पैनल लगाने है तो लगबग आपको 30,000 रुपे तक खर्चा सकता है यानि कि अच्छा कासा पैसा जो है इन पैनल को लगाने के लिए खर्च हो जाता है तो शौक बड़ी चीज होती है बरोबर न भाव बाकी wall पैनल की तुलना में इने लगाने का जो खर्च है वो डेफिनेटली जादा होता है मेरा रेकमेंडेशन आपको ये रहेगा कि अगर आपका बजेट कम है तो डेफिनेटली आप दूसरे wall पैनल के option के तरफ जा सकते हो या फिर tile जैसे option के तरफ भी जा सकते हो ये जो pure stone wall पैनल है ये उन लोगों के लिए best option होगा जिनका बजेट अच्छा कासा है बाकी इस वीडियो में मैंने आपको genuine information देने की कोशिश की है इस product को या फिर किसी और wall पैनल को मैं sell नहीं करता हूँ तो इस वीडियो के बारे में आपके जो विचार है comment box में comment जरू कीजे और आप अपने घर के लिए कौन से type के wall पैनल को लगवाना पसंद करोगे comment box में comment जरू कीजे वीडियो अगर आपको अच्छा लागा हो तो जरू इसे like कर दीजे चानल पर अगर आप लोग नए आये हो तो चानल को जरू सब्सक्राइब कर दीजे और वीडियो बहुत ज़ादा ही अच्छा लागा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेर कर दीजे बाकी इन तीनों वीडियो में से कोई एक वीडियो आपके जरू काम में आ सकता है